भर गए हैं।
पेट हराम से भर गए।
हमारे, हम मैं अपनी बात करता हूँ, हमारे और अतराफ के, हम सब के पेटों में इतना हराम भर गया है कि कल के, कल का ही वाक़या है ना,
जी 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 आज फिर कुट हुई है।
हाँ बता लो, कल से शुरू हुआ ना, हम में से कितने रोए, कितनों के आंसू निकले।
हाँ, कल तो हो गया। ना ना ना।
और मैं एक बात बताऊं, जब उसकी वीडियो आई, वायरल हुई ना, मैंने उस वीडियो को फेसबुक पे डालने डाला और इससे पहले कि मैं पोस्ट दबाऊं मैंने हटा दिया।
जी,
क्यों? इसलिए कि शहीद कासिम सुलेमानी की मैंने सिर्फ खाना खाते हुए, ज़मीन में बैठे खाना खाने थे, एक हफ्ते तक मेरा पेज बंद रखा गया। मैंने कहा मैं तो और पैगाम दे नहीं सकूंगा। देखिए हम कितने कमज़ोर हैं, बिल्कुल डरपोक हैं कि हमारा मैसेज नहीं जाएगा, हम फंस जाएंगे, हम हो जाएंगे।
हम कितने डरपोक भी हो गए,
मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ, हमारे हम, देखिए जब पेट में लुक़मे हराम नजिस खाना जाएगा तो असरात वाज़ेह होना
मफाद परस्त, मफाद है ना, मफाद है। ये सारी उम्मत जो है ये नजस खाना ही खा रही है। मतलब
नजिस खाने आप चेक कर लीजिए। मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ।
सर मुझे तो यकीन है।
कल नहीं, जुमा है, आज नहीं जुमा नहीं, कल हफ्ते के दिन जहाँ मुर्गी ज़बह होती है ना, वहाँ सिर्फ खड़े हो जाइए।
हाँ। जी, वहाँ देख लें जाके,
ज़बीहे की शर्त है कि नहीं, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर किबला रुख, आप देख लीजिए, वहीं से शुरू हो जाता है,
हाँ सर, वहाँ पे ज़िबा की शर्त वो बाल्टी है जिसमें उसको तड़पते डालना है, बस उस गलाजत में से निकालना है।
बस ख़त्म। तो मैं ये कहता हूँ, जब इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने मुसलमानों को मुत्तहिद करके आगे बढ़ाने की कोशिश की, तो जैसे सल्तनत उस्मानिया के अंदर साजिश करके अलग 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 टुकड़े कर दिए गए, हिजाज़ को अलग कर दिया गया, इनको अलग कर दिया गया। यहाँ पर भी कहा वो तो शिया हैं, तुम्हारा से क्या ताल्लुक, वो तो सुन्नी, तुम्हारा से क्या ताल्लुक। जिन ममालिक ने सात दिन की जंग हार दी, हिज़बुल्लाह हसन नसरुल्लाह के तहत उन्होंने उनको अपने मुल्क से दरबदर किया।
आज वो जंग लड़ रहा है।
और इसराइल आज कॉन्ट्रैक्ट करके बैठा हुआ है कि जो गैस निकलेगी तो लबनान को इतना मिलेगा। वह आइद्दु लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वतिन व रबातिल खैल, जिससे तुम अल्लाह और रसूल और मुसलमानों के दुश्मनों को भगाओ। कहाँ है वो तैयारी?
अच्छा, एक तो तैयारी ये है ना हनीफ भाई, मैं हजूर सवाल ये आपसे कि हम लोग जो फौजी तैयारी नहीं कर पाए और ये जो रॉकेट छोड़ता है हिज़बुल्लाह वगैरह, ये वेल्डिंग की हुई दुकानों के ऊपर ना सारे बनते हैं। इनका मकसद ये नहीं है कि वहाँ जाके तबाही करें, इनका मकसद ये है कि वहाँ से जो डिफेंस मैकेनिज्म ऑन होता है वो अरबों रुपए का है, तो वो अरबों रुपए की एक रॉकेट जो है वो नुकसान करती है।
बहुत अच्छी तहलील है, बहुत अच्छी तहलील है।
ये मैं आपको बिल्कुल सही बता रहा हूँ। अच्छा, दूसरी बात ये कि उन्होंने हमें ज़हनी तौर पर ज़ईफ़ करने के लिए दो चीज़ें दी और माशाअल्लाह ताला आप जैसे काबिल ज़हीन उलमा इकराम ने उनको कबूल कर लिया। पहली चीज़ उन्होंने दी आपको बैंक की सूदकारी। अब आप उस सूद के ऊपर बासा इमामा और पता नहीं कौन सी तहज्जुद उसको पढ़ाना चाहते हैं कि किसी तरीके से ये इस्लामाइज हो जाए, इसको आपको जिक्र कर, उन्होंने आपको सूद दिया। यहूदी यहूदी से सूद नहीं लेता टिल टुडे, अल्लाह ने उनका रिज़्क में बरकत डाली। दूसरा उन्होंने आपको दिया एक जादू नगरी का एक ट्रॉमा कि ये जनाब हो गया, मामला, हमने उसमें भी जहद जो है वो आगे बढ़ा दी। अब दोनों चीज़ें जो उन्होंने सलाहुद्दीन अयूबी से हारने के बाद हमें दी, वो तो हमने कर ली कबूल। अब हम लड़ना चाहते हैं उसके बाद उनसे। खुदा का नाम लें, सच तो बोलें कि नहीं लड़ने जोगे आप।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोल्डा आयर, मैं ये ज़रा चाहूँगा ये जो prime minister, before that she was the foreign minister.
जो प्राइम मिनिस्टर थी जी,
इसने अपनी, जब इन्होंने पहली वॉर हारी ना, तो इसने अपनी पार्लियामेंट का इजलास बुलवाया और इसने एक तारीख़ी कलमा कहा कि अगर तो आपने इनसे जीतना है तो आपको सामान हर्ब यानी जदीद लेना पड़ेगा।
जंगी
है उधर गई, हेनरी किसिंजर से मुलाकात की, दो अफराद थे, एक ये लेडी थी गोल्डा आयर, और इधर बैठ के उन्होंने उससे सबसे बड़ा तारीख का तारीखी मुआहदा किया।
गोल्डा मेयर,
पार्लियामेंट में उनके पार्लियामेंटेरियंस ने कहा, इसराइली पार्लियामेंट, कि हम भूखे मर जाएंगे। तो उसने एक तारीखी जुमला बोला था कि जो फातेह होता है ना, उसको दुनिया ये नहीं देखती कि उसने बटर लगाया नहीं लगाया या सूखी रोटी खाई है, फातेह फातेह होता है।
हम्म
नंबर टू, इसने बीबीसी लंदन के नामा निगार को कहा था मेरे मरने के बाद मेरा ये इंटरव्यू शाया करना। उसने पूछा था तूने ये कैसे फॉरेन मिनिस्टर से तू प्राइम मिनिस्टर बन गई वहां की? उसने बताया कि मैंने प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पढ़ी थी कि जब वो आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपनी ज़ौजा के घर गए तो अंधेरा था, पूछा चराग क्यों नहीं जल रहा? कहा कि जी तेल नहीं है। कहा मेरी ये ज़िरा जो है ना रहन रखवा कर तेल लेकर आओ।
तेल लेकर आओ,
तेल लाया, कहते जब वो लिट किया गया, जलाया गया, तो सबसे पहले वो सात या नौ तलवारें चमकी जो आपकी दीवारों पर टंगी हुई थी, जंगी तलवारें नबी अलैहिस्सलाम।
जो कि आपके आपके बाद आपके घर से निकली
जी कहती है कि मैं उसी वक्त क्लिक हुआ मेरे माइंड में कि if you want to defeat, तो मौला अली का जो कॉल है कि अमन के दिनों में जंग की तैयारी मुकम्मल रखो।
कि नहीं, इसके बगैर नहीं, आप तैयार रहें।
कहती मैंने वहां से लिया ये इंस्पिरेशन कि जी मुझे जा जी, हम्म
अच्छा, अगर मुसलमान तगड़े ना हों, अल्लामा साहब ईमानदारी की बात है नहीं भाई आपकी तरफ खुदा के वास्ते, तो मुसलमान लड़ कैसे रहे हो? सीरिया से हम लड़ रहे हैं, यमन में हमने तबाहियाँ मचाई हुई हैं, दमिश्क जो है वो पूरा अमन नहीं है। मतलब खुदा का नाम ले आप, अगर आपके पास असला नहीं है तो आप आपस में फिर लड़ कैसे रहे हैं और क्यों लड़ रहे हैं?
देखें देखें बिलाल भाई, आपने ये चीज़ कही है, एक तो सूद का कहा, और असल आप जिसके ज़रिए से उन्होंने पूरी कौमों की कौमों के अखलाक का सत्यानाश कर दिया, उसकी तरफ हमारी तवज्जो नहीं, वही हमारा मीडिया है, चाहे वो सोशल मीडिया हो या दूसरा मीडिया हो।
मीडिया सोशल
गो कि हम यहाँ बैठ कर अल्लाह रसूल की बात कर रहे हैं, रमज़ान शरीफ है, लेकिन ये भी हमारी कारोबारी बात है, या रमज़ान में दीन बिकता है और बाकी ग्यारह महीने डांस वगैरह नाच गाने बिकते हैं, लिहाजा जो बिकता है मीडिया वो दिखाता है।
बिल्कुल सच बोल रहे हैं आप,
सच्ची बात तो यही है, अगर
यही है।
सच्ची बात।
हमें मानना चाहिए। और उसमें सबसे आम चीज़ ये है कि जो असल चीज़ जिससे आलम कुफ्र मुसलमानों की जिस ताकत से डरता था, वो था उनका जज्बा जिहाद।
हम्म।
आपने क्या किया है, एक तरफ इसराइल के स्कूलों की हालत देखें कि वहां जब तक बच्चा पूरी मिलिट्री ट्रेनिंग ना कर ले, उसको आखिरी जैसे पासिंग आउट कहते हैं, यानी उसको उसको सनद दे, देते नहीं है।
स्कूल की इसको मैट्रिक की डिग्री नहीं मिलती।
उनमें जदीद तरीन असला सिखाते हैं, पांचवी क्लास का बच्चा बेहतरीन निशानेबाज होता है। आपने क्या किया? अब उसके बाद आपने जितने भी जिहाद का नजरिया रखने वाले लोग थे उन पर एक साजिश के जरिए से फिरका वारियत का एक लेबल लगाकर आपने उनको क्रश कर दिया। असल में आपने दिया क्या कौम को? ढोलक की थाप पर नाचने और थरकने वाले लोग, वो आपका मुस्तकबिल आपका नजर आ रहा है। और जो असल जज्बे जिहाद कुरान और सुन्नत के अंदर आग रखने वाला हमारा जज्बा था, उसको हमने दहशतगर्द और क्या से क्या समझा दिया।
हीरोज भी हैं। सर, टेक्नोलॉजी में हम पीछे क्यों रहे?
मैं जी जी मैं उसकी तरफ भी आ रहा हूं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे जिन हुक्मरानों ने, अभी वो जो बात कर रहे हैं वो जाकर इसराइल के लोगों ने तो नहीं किया, उनके हुक्मरानों ने वो मुआहदा किया। हमारे हुक्मरान किस पे पड़ गए? वो सिरे माल खरीदेंगे, वो यहाँ का सारी दौलत उठाएंगे, वो जजीरे खरीदेंगे ऑस्ट्रेलिया के अंदर, वो यहाँ से कौम का पैसा लूटेंगे, वो लंदन के अंदर अपनी जनाब पूरी पूरी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाएंगे। हुजूर जो काम था हुक्मरानों का वो उन्होंने नहीं किया, जो हमारा था हमने भी उतना नहीं किया। मैं सॉरी टू से मैं बिल्कुल मानता हूं, मैं इस चीज को थोड़ा सा मैं हाईलाइट कर दूं और वो चीज हमारी बिल्कुल हमें माननी चाहिए कि आज ये जो हमें कहा जा रहा है कि जी आपने पहले भी एक सवाल उठाया कि मुसलमान आपस में दस्तों गरेबान हैं, इत्तेहाद में क्यों नहीं है, ये सारी बात है।
अच्छा, इसमें एक बहुत बड़ी जी। जी। के इत्तेहाद में क्यों नहीं?
उसकी वजह यह है कि आप सियासी तौर पर पूरी दुनिया में कमजोर हैं।
हम्म।
मुझे बताइए, एक इसराइल इतना सा मुल्क है, आप छप्पन या सत्तावन इस्लामी ममालिक हैं, आप उसके खिलाफ करारदाद पास करवा सकते हैं?
हम्म।
वीटो भाई फौरन वीटो, अमेरिका वीटो कर देगा, कोई बरतानिया वीटो कर देगा, कोई और वीटो पावर मुल्क उसको वीटो कर देगा।
नहीं हो सकती।
That's mean कि आप सियासी तौर पर कमजोर हैं। अब जरूरत इस अमर की है,
इकोनॉमिकली आपके पास तेल है और आप सारी दुनिया को ब्लैकमेल कर सकते हैं।
कर लिया था ना, किया था ना ब्लैकमेल, उसका क्या असर हुआ?
देखें, लेकिन उन कुओं पर देखें नहीं, उन कुओं पर कब्जा किसका है? उन कुओं पर कब्जा अमेरिका का है, उन कुओं पर कब्जा, जी जी उन्होंने वापस अपना वो ले लिया ना बेनिफिट, उन्होंने कर लिया जो कुछ है।
उन्हीं का जिनको आपने ब्लैकमेल किया था।
अब भी आपने एक बात कही ना कि हमारी कौम, ओ जी हमारे इतने, मैं आज भी आपको कहता हूं, आज भी हम कहते हैं खुदा की कसम मुसलमान के अंदर वो जो जज्बा जिहाद है ना, आप मुझे छोड़ें, ये जो दिन रात कुरान मजीद का रट्टा लगाने वाले इनको छोड़ें, मैं खुदा की कसम उठाकर कहता हूं जिस दिल में ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का दर्द है, जो आज का जिसे आप बिल्कुल निकम्मा मुसलमान कहें ना, आज भी अगर उसको अल्लाह और रसूल के दीन के लिए आप बुलाएंगे तो वो एक बम से कम नहीं है।
हाँ मोहम्मद। अच्छा, तहकीक में हम पीछे पता क्यों रह गए?
लेकिन जरूरत है कि इनको आपस में यूनिटी की।
मैं आपसे अर्ज करता हूँ, शायद हम तहकीक में क्यों पीछे रह गए? हमारा जो नौजवान है ना, या जो हमारा आलिम है, या जो हमारा क्रिटिक है, जो हमारा क्रिटिसिज्म करने वाला या हमारा तहकीक करने वाला है, वो एक औरत की तस्वीर जिसने असला पहना हुआ है और बाल खोले हुए हैं, वो तस्वीर लगाएगा कि ये है जी यहूदियों की फ़ौज। अरे भैया, खुदा का नाम लो, जहालत की भी कोई हद होनी चाहिए। इधर अगर एक औरत इसराइल की रहने वाली जो कि यहूदी है, जो ही उसको पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है, जो ही उसको पता चलता है कि प्रेग्नेंट है, एज अ स्टेट लॉ वो वो खाना नहीं खा सकती जो कि आम लोग खाते हैं। उसका खाना एहतियात वाला शुरू हो गया। उसकी तालीम में मैथमेटिक्स आ गई, पढ़ी उसने फाइन आर्ट्स हुई है, अब वो मैथमेटिक्स पढ़ेगी, फिर वो एल्गोरिदम पढ़ेगी, फिर वो वो गाने और वो चीज़ें सुनेगी जो कि उसके सुनने के लायक हैं, यानी कि वो डांस पार्टी नहीं होगी।
मैं आपको अर्ज करूं, आपकी बात काट कर
इसमें जो बच्चा तख्लीक कर रहा है, आप अजमेर शरीफ की जब बात करेंगे तो उनकी माँ का जिक्र करेंगे कि वो तिलावत करती थी, लेकिन आज जब यहूदी औरत ये सारा कुछ करके उस लड़की को पैदा कर रही है जो कि गन लेके खड़ी है, और आपकी औरतें जो है उस मस्जिद में मार खा रही हैं, तो आप सिर्फ पीछे खड़े होकर इन्ना लिल्लाह पढ़ सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते।
बिलाल भाई, हमारे पास जिंदा मिसाल है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तकरीबन बयालीस साल हो गए इनकलाब इस्लामी ईरान।
ईरान को
तास्सुब की ऐनक उतार के देखिए कि जिस मुल्क को आठ साल जंग में लगाया सद्दाम के साथ, जिस मुल्क पर आज भी पाबंदियां शदीद, उसके बावजूद वो मुल्क मिसाइल की टेक्नोलॉजी पर और ड्रोन की टेक्नोलॉजी पर वहाँ पहुँच गया कि जहाँ पर रशिया ना आके ख़रीदें, इट्स चाइना ना आके ख़रीदें। ये क्यों ख़रीदे? इसलिए कि उन्होंने अपनी स्पिरिचुअल लीडरशिप को कबूल किया, स्पिरिचुअल लीडरशिप ने खयानत नहीं की। ये पॉलिटिशियंस को आप लीडर कैसे कहते हैं? इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह और आज हज़रत आयतुल्लाह खामेनाई हफ़िज़हुल्लाह ताला को आप देख लीजिए, उनकी अपनी मिल्कियत देखिए कितनी, जायदाद कितनी है। उसके बाद कौम मिल्लत को मुत्तहिद किया और कहा आओ मिलकर अपने आप को मजबूत करते हैं। आज अमेरिका को ईरान से न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का डर नहीं है। आज अमेरिका को ईरान से
पैंतीस साल से एम्बार्गो में है और डरता नहीं है।
42 years, आज ईरान की जो एकेडमिक टेक्नोलॉजी, जब हम वहां पढ़ते थे ना कुम में, मैं आपको बताऊं, आयतुल्लाह खामेनेई ने 25 साल का एक प्लान अनाउंस किया कि जो भी पीएचडी कर सकता है हुकूमत पर लाजमी है कि उसको पूरी स्कॉलरशिप दे। मेरे अल्लाह रहमत कर एक्सीडेंट हुआ, इंतकाल हो गए, मेरे क्लास फेलोज ने पीएचडी करना शुरू की। शर्त क्या थी? वापस आकर तुम सिर्फ तीन साल मुल्क को सर्व करोगे, चले जाओगे। सर दुआ करें एक ईमानदार लीडरशिप मिल जाए। एक खबर और दे दूं, और वो ये है कि आपको बहुत जल्दी अमेरिका की एक सौ छियासी बैंक्स बैंकरप्ट होते हुए नजर आएंगी, सूद का नुकसान नजर आएगा।
सूद का नुकसान नजर आएगा, वापस आएंगे और यही मामला जो है ये कश्मीर पे लगाएंगे। कमाल बात है, इधर से उठाएं और इधर फिट कर दें, यहाँ भी बेशर्मी बे और दूसरा लफ्ज़ मुंह से निकलने लगा था, यहाँ भी वही फिट। ये क्रॉस द बोर्ड जो मुसलमान फ्लॉप और फेल हो रहा है, लेकिन नमाजें पूरी, जनाजे पूरे, तलावतें पूरी, रमज़ान पूरा, खैरात पूरी, दस्तरखान पूरे, मस्जिदें भरी पड़ी हैं, कहीं गलती हो रही है या नहीं?